Hello everyone, welcome to yes academy. आज इस वीडियो में मध्य प्रदेश में सबसे ऊंचा, सबसे नीचा, सबसे बड़ा, सबसे छोटा, सबसे अधिक और सबसे कम के स्टैटिक gk के बारे में बात करेंगे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। चाहे आप लोग MPPSC, MPSI, MP police या vyapam के किसी भी एग्जाम में तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। हर एग्जाम में दो या तीन नंबर के क्वेश्चन ऐसे जरूर पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिए क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आप लोग एग्जाम में बहुत ही मददगार साबित होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वीडियो को आप लोग जल्दी से देख पाएंगे। यदि आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देख ले हैं मध्य प्रदेश सबसे ऊंचा नीचा सबसे बड़ा छोटा कौन सा है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? यह है छिंदवाड़ा। क्षेत्रफल की दृष्टि से प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? छिंदवाड़ा, आप लोग को याद रखना है। मध्य प्रदेश में 2020 का आप लोग को बता दूं एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए 2020 का मक्का महोत्सव छिंदवाड़ा में मनाया गया। 2020 का मक्का महोत्सव छिंदवाड़ा में मनाया गया। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि एग्जाम vyapam के ग्रुप फाइव या ग्रुप टू के एग्जाम में ये पूछा जाता है कि मक्का महोत्सव 2020 में मध्य प्रदेश में कहाँ मनाया गया, तो छिंदवाड़ा जिले में मनाया गया, आप लोग को याद रखना है। ठीक है, नेक्स्ट है क्षेत्रफल में सबसे छोटा जिला कौन सा है? यह है निमाड़ी। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? निमाड़ी। आप लोग को पूछ लिया जाए, यदि जनसंख्या के हिसाब पूछा जाए, मतलब 2018 से पहले कौन था? ये था अगर मालवा। 2018 से पहले कौन था? अगर मालवा, आप लोग को ध्यान रखना है। कौन से? 2018 से पहले क्या था? अगर मालवा, जो सबसे छोटा जिला था क्षेत्रफल में, आप लोग याद रखना है। 2018 के बाद निमाड़ी बन गया है, आप लोग याद रखना है। 2018 के बाद निमाड़ी बन गया, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है क्षेत्रफल में सबसे बड़ा संभाग कौन सा है? कौन सा है? जबलपुर। क्षेत्रफल के सबसे बड़े सबसे बड़ा संभाग कौन सा? क्षेत्रफल की दृष्टि से जबलपुर है। क्षेत्रफल के सबसे छोटा संभाग कौन सा है? यह है शहडोल। क्षेत्रफल में सबसे छोटा संभाग है शहडोल, आप लोग को याद रखना है। आप लोग चाहे तो कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए या आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि करने वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि करने वाला जिला है इंदौर, जिसे आप लोग औद्योगिक राजधानी या मिनी मिनी मुंबई के नाम से भी जाने जाते हैं। इंदौर को आ, आप लोग के आधुनिक ए, मिनी मुंबई के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है सबसे कम जनसंख्या वृद्धि करने वाला जिला कौन सा है? ये अनूपपुर है। कौन से है? अनूपपुर, आप लोग याद रखना है। सबसे कम जनसंख्या वृद्धि करने वाला जिला है अनूपपुर, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है जनसंख्या की दृष्टि में दृष्टि से प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? इंदौर। जनसंख्या की दृष्टि से प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है इंदौर। नेक्स्ट है जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? यह है अगर मालवा। कौन है? जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है अगर मालवा, आप लोग याद रखना है। जनगणना 2011 के अनुसार, जनगणना 2011 के अनुसार आप सबसे छोटा जिला है अगर मालवा, आप लोग को ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला है इंदौर। कौन सा है? इंदौर, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? ये है रीवा। सर्वाधिक ग्रामीण रहने वाले लोग कौन से हैं? ये रीवा में रहते हैं। सर्वाधिक नगरीय लोग कहाँ पे रहते हैं? इंदौर में रहते हैं, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला, प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? यह है भोपाल। नेक्स्ट है, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? यह है डिंडोरी। आप लोग कहते हैं उसे बिना प्रतिशत में पूछे तो इंदौर और रीवा होंगे, और जब आप लोगों से प्रतिशत लगा दिया जाए, उस परसेंटेज पे पूछा जाए तो आप लोग को भोपाल होगा नगरीय जनसंख्या में और, और ग्रामीण में होगा डिंडोरी। जहां पे प्रतिशत ना पूछा जाए उसमें इंदौर और रीवा हो जाएंगे। आप लोग क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है तभी उसका आंसर देना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? यह है भोपाल। न्यूनतम ग्रामीण जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला क्या है? भोपाल है, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति यानी एसटी जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? यह है धार। कौन सा है? धार, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति यानी एसटी जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? यह है भिंड। कौन है? भिंड। नेक्स्ट है, सर्वाधिक एसटी जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला है अलीराजपुर। सर्वाधिक एसटी जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला है अलीराजपुर, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, न्यूनतम अनुसूचित, न्यूनतम अनुसूचित जनजाति यानी एसटी जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला है भिंड। सर्वाधिक अनुसूचित एससी वाला जिला है, सर्वाधिक अनुसूचित जाति एससी वाला जिला है इंदौर। कौन है? इंदौर। न्यूनतम अनुसूचित जाति यानी एससी वाला जिला है झाबुआ। सर्वाधिक अनुसूचित जाति एससी प्रतिशत वाला जिला है उज्जैन। कौन है? उज्जैन, आप लोग को याद रखना है। क्वेश्चन को अब एक बार फिर से बोल रहा हूं, क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से पढ़ना है तभी उसका, उसका आंसर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? यह है झाबुआ। कौन सा है? यह है झाबुआ। नेक्स्ट है, सर्वाधिक लिंगा, लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? बालाघाट। कौन सा है? बालाघाट। ये क्वेश्चन आप लोग के अभी जेल प्रहरी एग्जाम में आया हुआ है। ये क्वेश्चन आप लोग के जेल प्रहरी एग्जाम में आया हुआ था। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? बालाघाट। नेक्स्ट है, न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? यह है भिंड। कौन है? भिंड, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक लिंगानुपात जीरो से छह वर्ष समूह वाला जिला कौन सा है? अलीराजपुर है। कौन सा है? अलीराजपुर। एक क्वेश्चन आप लोग के ग्रुप टू सब ग्रुप फोर के एग्जाम में आया हुआ था। अभी हाल ही में एग्जाम हुआ ग्रुप टू सब ग्रुप फोर का, उसमें एक क्वेश्चन आया हुआ था, आप लोग को ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, न्यूनतम लिंगानुपात जीरो से छह वर्ष आयु समूह में कौन सा जिला है? यह है मुरैना। कौन सा जिला है? मुरैना। चंबल संभाग प्रदेश का सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग है।
चंबल जो संभाग है इस प्रदेश का सबसे कम लिंगानुपात वाला संभाग है, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? यह है जबलपुर। सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत वाला जिला है जबलपुर। न्यूनतम साक्षरता पुरुष साक्षरता महिला साक्षरता प्रतिशत वाला जिला है अलीराजपुर। पुरुष न्यूनतम में पुरुष और महिला दोनों में न्यूनतम साक्षरता प्रतिशत में पूछा है तो दोनों में है अलीराजपुर, आप लोग को ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? यह है जबलपुर। जबलपुर प्रतिशत और वैसे भी दोनों में जबलपुर प्रथम स्थान पर है, आपको क्या कहना है पुरुष साक्षरता वाले जिले में। नेक्स्ट है, सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला है इंदौर। सर्वाधिक पुरुष में साक्षरता वाले जिले में है जबलपुर और महिला में है इंदौर। सर्वाधिक वन किस MP में, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वन वृक्ष किसके हैं? सागौन यानी टिक के हैं। किसके हैं? टिक के, आप लोग को याद रखना है। वही बात की जाए इंडिया की, इसमें इंडिया का बता देते हैं, वही इंडिया में सबसे ज्यादा बात की जाए तो उसमें है साल। किसके हैं? साल वृक्ष हैं, आप लोग को याद रखना है। और MP में सागौन के सबसे ज्यादा वृक्ष हैं, आप लोग याद रखना है। सर्वाधिक वन वृक्ष कहाँ पे है? सागौन टीक, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक संख्या में पाया जाने वाला पशु, वन्य पशु जीव कौन सा है? यह है चीतल। कौन सा है? चीतल, आप लोग याद रखना है। बहुत लोग बाघ लगा के आ जाएंगे क्योंकि बाघ मध्य प्रदेश को बाघ राज्य के नाम से भी जाना जाता है, जो गलत है, आप लोग को ध्यान रखना है, चीतल है। नेक्स्ट देखते हैं, सबसे कम सिंचाई वाला जिला कौन सा है? ये डिंडोरी। कौन सा है? सबसे कम सिंचाई वाला जिला कौन सा है? डिंडोरी है। नेक्स्ट है, सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? ये है भील। कौन सी है? भील। एक क्वेश्चन तो बहुत बार mppsc और आप लोग के vyapam जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें बहुत बार पूछा जा चुका है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है भील। वही इंडिया में बात की जाए कि मध्य यानी इंडिया की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, तो आप लोग याद रखना गोंड है। कौन सी है? गोंड, आप लोग याद रखना। कौन सी है? गोंड। इंडिया में गोंड है, मध्य प्रदेश में भील, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक सिनेमा घर वाला शहर कौन सा है? वो है इंदौर। सर्वाधिक सिनेमा घर कहाँ पे है? इंदौर में, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा स्थान धूपगढ़ 1350 मीटर पहाड़ी कहाँ पे स्थित है? पंचमढ़ी में। कहाँ पे? पंचमढ़ी पहाड़ी में स्थित है धूपगढ़ चोटी, जो जिसकी लंबाई है, किसी ऊंचाई है 1350 मीटर, आप लोग को याद रखना है। ये भी आप लोग को पता है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी आप लोग चाहे तो स्टार मार्क्स कर लीजिए। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा कौन सा है? धूपगढ़ चोटी, जो पंचमढ़ी में स्थित है। पंचमढ़ी कहाँ पे है? किस डिस्ट्रिक्ट में? होशंगाबाद में। कहाँ पे? होशंगाबाद में, आप लोग याद रखना है। कहाँ पे? होशंगाबाद में। ठीक है, पंचमढ़ी कहाँ पे स्थित है? होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश का सबसे नीचा स्थान नर्मदा सोन घाटी है। कौन सा है? मध्य प्रदेश का सबसे नीचा स्थान कौन सा है? नर्मदा सोन घाटी। कौन सा है? नर्मदा सोन घाटी मध्य प्रदेश का सबसे नीचा स्थान है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ये है नर्मदा नदी। मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नर्मदा नदी। नर्मदा नदी को ही मध्य प्रदेश की जीवन रेखा के नाम से भी जाना जाता है।
मध्य प्रदेश की जीवन रेखा के नाम से भी जाना जाता है। नर, नर्मदा नदी को रेवा नाम से भी जाना जाता है, नर, रेवा नाम से भी जाना जाता है। और नर, रेवा नदी पर, रेवा नदी की बात या नर्मदा नदी की बात है, नर्मदा नदी कुछ बात बता देते हैं। नर्मदा नदी पर ही कपिल धारा, दूध धारा और धुआंधार जलप्रपात स्थित है। आप लोग को याद रखना है ये तीनों जलप्रपात जो हैं वाटरफॉल्स, जो बहुत ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। कौन कौन से हैं? दूध धारा, कपिल धारा और धुआंधार जलप्रपात, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो नर्मदा नदी द्वारा बनाए जाते हैं। नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? नर्मदा नदी अमरकंटक से निकलती है। कहाँ से? नर्मदा नदी अमरकंटक से निकलती है। आप लोग को ध्यान रखना है। कहाँ से? अमरकंटक से। अमरकंटक कहाँ पे है आप लोग बताइए, किस डिस्ट्रिक्ट में है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। देखते हैं कैसे आप लोग तैयारी है। अमरकंटक किस डिस्ट्रिक्ट में है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। अमरकंटक किस डिस्ट्रिक्ट में यानी किस जिले में है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। देखते हैं आप लोग तैयारी कैसी है। नर्मदा नदी अमरकंटक से निकलती है। अमरकंटक से तीन नदियां निकलती हैं। कौन कौन सी है? नर्मदा, सोन और जोहिला। नर्मदा, सोन और जोहिला जो है तीन नदियां निकलती हैं। आप लोग को ध्यान रखना है। कहां से? अमरकंटक से। आप लोग अमरकंटक जरूर बताइए किस जिले में स्थित है। नेक्स्ट है सबसे मोटी कोयला परत कहां पे है? सिंगरौली में। सबसे मोटी कोयला परत कहां पे है? ये है सिंगरौली में। कहां पे है? सिंगरौली में। यह मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला है। आप लोग जरूर रखना है, पूछ लिया जाएगा मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है, तो सिंगरौली। आप लोग याद रखना कौन सा है? सिंगरौली। आप लोग को ध्यान रखना है। सिंगरौली को ही मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी के रूप में जाना जाता है। मध्य प्रदेश का जो बैढ़न शहर है उसे ऊर्जा राजधानी के रूप में जाना जाता है। आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है सबसे बड़ा भौतिक विभाग कौन सा है? मालवा का पठार। सबसे बड़ा भौतिक विभाग कौन सा है? मालवा का पठार। आप लोग को याद रखना है कौन सा है? मालवा का पठार। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है सबसे बड़ा कोयला भंडार पूछा जाए तो कहाँ पे है? सोहागपुर क्षेत्र में। और सबसे को, मोटी कोयला परत पूछी जाए तो वो सिंगरौली है। कौन है? सिंगरौली, जिसे ऊर्जा राजधानी के रूप में जाना जाता है। सबसे बड़ा कोयला भंडार पूछा जाता है वो है सोहागपुर क्षेत्र में। सबसे बड़ा कोयला भंडार से क्षेत्र पूछा जाए वो है सोहागपुर क्षेत्र में। आप लोग को याद रखना है। सोहागपुर क्षेत्र किस जिले में आता है? ये आता है होशंगाबाद जिले में। कहाँ पे आता है? होशंगाबाद जिले में। आप लोग को याद रखना है। सोहागपुर क्षेत्र जो है होशंगाबाद क्षेत्र में जिले में आता है। आप लोग को ध्यान रखना है। प्रदेश का सबसे बड़ा शिवलिंग कौन सा है? भोजपुर मंदिर। प्रदेश का सबसे बड़ा शिवलिंग है भोजपुर मंदिर का शिवलिंग, जो रायसेन डिस्ट्रिक्ट यानी रायसेन जिले में स्थित है। कहाँ पे? रायसेन डिस्ट्रिक्ट में। आप लोग याद रखना है, रायसेन डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। आप लोग चाहे तो नोट डाउन कर लीजिए। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शिवलिंग है भोजपुर का मंदिर, जो रायसेन डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रदेश का सबसे कुपोषित जिला कौन सा है? यह है श्योपुर। प्रदेश का सबसे कुपोषित जिला है श्योपुर, आप लोग को याद रखना है, ठीक है। और प्रदेश का सबसे कम कुपोषित जिला है भोपाल। कौन है? सबसे कम कुपोषित जिला है भोपाल और सबसे ज्यादा कुपोषित जिला है श्योपुर। एक क्वेश्चन जो सबसे कम कुपोषित जिला है, एक भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, आप लोग चाहे तो स्टार मार्क्स कर लीजिए, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रदेश का सर्वाधिक सघन आबादी वाला जिला कौन सा है? ये है आर भोपाल। 855 पर किलोमीटर में लोग रहते हैं, एक किलोमीटर 855 लोग रहते हैं, आप लोग को ध्यान रखना है। प्रदेश का सर्वाधिक यानी डेंसिटी वाला जिला है भोपाल। कौन सा है? भोपाल, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट है, सबसे अधिक विरल आबादी वाला जिला कौन सा है? यह है डिंडोरी। चौरानवे वर्ग किलोमीटर में पर एक किलोमीटर में चौरानवे लोग रहते हैं, आप लोग को ध्यान रखना है। सबसे अधिक विरल आबादी वाला जिला है डिंडोरी। सबसे सघन आबादी वाला यानी डेंसिटी वाला पॉपुलेशन वाला जिला है भोपाल, आप लोग क्या रखना डेंसिटी वाला न कि पॉपुलेशन वाला। नेक्स्ट है, प्रदेश का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? यह है खजुराहो। मध्य प्रदेश का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? यह है खजुराहो, आप लोग को याद रखना है। प्रदेश का सबसे गर्म स्थान है खजुराहो। खजुराहो किस डिस्ट्रिक्ट में आता है? ये आता है निमाड़ी डिस्ट्रिक्ट में। किसमें आता है? निमाड़ी डिस्ट्रिक्ट में आता है, आप लोग को याद रखना है। प्रदेश का सबसे गर्म स्थान है खजुराहो, जो निमाड़ी डिस्ट्रिक्ट में आता है, आप लोग को ध्यान रखना है। और प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? ये पंचमढ़ी है। कौन सा है? प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान है पंचमढ़ी, जो आप लोग के होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में आता है। किसमें? होशंगाबाद जिले में आता है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है, प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला वर्षा वाला स्थान कौन सा है? यह है पंचमढ़ी, जहां पे एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर वर्षा होती है। 199 सेंटीमीटर वर्षा होती है कहाँ पे? पंचमढ़ी में, जो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है कौन है? पंचमढ़ी है, जहां पे एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर वर्षा होती है, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान फॉसिल्स डिंडोरी में है। फॉसिल्स राष्ट्रीय उद्यान जो है डिंडोरी में है, इसे डिंडोरी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। बहुत बार एग्जाम में डिंडोरी राष्ट्रीय उद्यान पूछ लिया जाता है कि डिंडोरी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, तो आप लोग कहते हैं डिंडोरी डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट है, सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है भिंड, जहाँ पे पचपन सेंटीमीटर वर्षा होती है। सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र है भिंड, जहाँ पे पचपन सेंटीमीटर होती है। सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ पे होती है? यह है पंचमढ़ी में एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद ताजुल मस्जिद कहाँ पे है? भोपाल। अपनी राजधानी मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मस्जिद ताजुल मस्जिद जो है भोपाल में स्थित है। कहाँ पे? भोपाल में, आप लोग को याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा है? इटारसी जंक्शन। प्रदेश का सबसे बड़ा जंक्शन कौन सा है? यह रेलवे जंक्शन इटारसी है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन है? इटारसी, जो होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में आता है। किसमें? होशंगाबाद जिले में आता है। नेक्स्ट है, प्रदेश से गुजरने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? ये है N S three Mumbai Agra. N S three जो है नेशनल हाईवे थ्री जो है ये मुंबई आगरा मध्य प्रदेश का सबसे लंबा हाईवे है। कौन है? मध्य प्रदेश का सबसे लंबा हाईवे, आप लोग को याद रखना है। ये बात की जाए एन एच थ्री की तो मध्य प्रदेश के आठ जिलों से गुजरता है। मध्य प्रदेश के आठ डिस्ट्रिक्ट से गुजरता है, आप लोग को ध्यान रखना है। कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि नेशनल हाईवे थ्री जो है किन किन डिस्ट्रिक्ट से गुजरता है, तो आप लोग को उनका नाम भी याद रखना है। आप लोग नाम एक बार जरूर देख लीजिएगा, आठ डिस्ट्रिक्ट से गुजरता है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? यह है एन एच छिहत्तर। कौन सा है? एन सेवेंटी सिक्स, आप लोग को ध्यान रखना है। प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है एन सेवेंटी सिक्स, आप लोग को याद रखना है।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये है मध्य प्रदेश में सर्वाधिक केला बुरहानपुर जिले में उत्पादित होता है। बुरहानपुर जिले में सर्वाधिक केला उत्पादन होता है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक केला बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट में उत्पादित होता है। आप लोग याद रखना है। मध्य प्रदेश का दक्षिण द्वार भी इसको कहा जाता है, बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट को कहा जाता है। आप लोग को ध्यान रखना है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक केला बुरहानपुर डिस्ट्रिक्ट में होता है। नेक्स्ट देखते हैं, सबसे लंबा पुल तवा पुल नदी पुल कहाँ पे स्थित है? होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में है। सबसे लंबा पुल कौन है? तवा नदी पर तवा पुल है जो होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में है। आप लोग को याद रखना। नेक्स्ट है, डाकघर में देश का पहला पासपोर्ट कार्यालय केंद्र कहाँ पे है? यह है विदिशा में। कहाँ पे? विदिशा में। डाकघर में देश का पहला पासपोर्ट कार्यालय केंद्र कहाँ पे है? विदिशा में। नेक्स्ट है, एशिया का सबसे बड़ा पनीर निर्माण संयंत्र मध्य प्रदेश खजुराहो में स्थापित किया गया है। क्या किया गया है? एशिया का सबसे बड़ा पनीर निर्माण संयंत्र मध्य प्रदेश के खजुराहो में स्थापित किया गया है। आप लोग को ध्यान रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, आप लोग चाहे तो नोट डाउन कर लीजिए। तो यही आज की वीडियो, आई होप आप लोग को पसंद आई होगी। यदि आप लोग इसका पीडीएफ चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और आप लोग इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए, वहां पर भी अच्छी अच्छी पोस्ट आप लोग को मिलती रहती हैं। आप लोग इस वीडियो को एक लोगों के साथ शेयर करेंगे तो बहुत लोगों के पास पहुंच जाएगी। तो जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।